Hello friends, हमारे चैनल लेजी क्रेजी पर आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है October November Me Lgayi Jane Vali Sabjiya. तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब our channel ताकि नई आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं विंटर सीजन की सब्जियों की जानकारी। अगर आप पहले से गार्डनिंग वगैरह नहीं करते हैं मगर अब करना चाहते हैं तो ये आपके लिए बेस्ट टाइम है, क्योंकि सर्दियों की सब्जियां काफ़ी आसानी से ग्रो हो जाती हैं और हमसे कोई ज़्यादा एफर्ट भी नहीं मांगती। सर्दियों की सब्जियां लगाने का October एवं November गोल्डन पीरियड होता है, यानी सबसे अच्छा टाइम होता है। इन दो महीनों में ना ज़्यादा सर्दी होती है और ना ही ज़्यादा गर्मी। तो अगर आप भी अपना शौक़ पूरा करना चाहते हैं तो आपके लिए ये एकदम सही मौका है अपना शौक़ पूरा करने का। इसके बाद दूसरी इम्पोर्टेंट बात ये है कि ज़रूरी नहीं कि अगर आपके पास कोई खाली ज़मीन हो तो ही आप सब्जियां लगा सकते हैं। सब्जियां आप कहीं भी कैसे भी लगा सकते हैं, आपके पास ढेर सारे ऑप्शन हैं। जैसे ग्रो बैग में सब्जियां लगाना, जो हम आपको लगाकर दिखा भी चुके हैं। प्लास्टिक बॉटल्स में सब्जियां लगा सकते हैं, किसी प्लास्टिक के टब या टोकरी में भी लगा सकते हैं, प्लास्टिक की खाली पड़ी बाल्टी में भी सब्जी लगा सकते हैं, गमलों में भी सब्जियां लगा सकते हैं। घर में जगह नहीं है तो आप छत पर इन सब चीज़ों की मदद से आसानी से ढेर सारी सब्जियां लगा सकते हैं। ऑप्शन आपको ढेर सारे मिल जाएंगे अगर आपके आपका गार्डनिंग में इंटरेस्ट है तो। सबसे पहले हम साग वाली कुछ सब्जियां बताते हैं। ये ऐसी सब्जियां हैं जिनके हम लीव्स यूज़ करते हैं। जैसे सबसे पहले है धनिया, जो हमारी किचन में सबसे ज़्यादा यूज़ होता है। धनिया लगाने का October एवं November सबसे अच्छा टाइम है। धनिया के बाद है पेपरमेंट यानी पुदीना। पुदीना वैसे तो आप बारह महीनों में कभी भी लगा सकते हैं, पर ये इसे लगाने का सबसे अच्छा टाइम है। पुदीना कटिंग से भी आसानी से ग्रो हो जाता है। इसके बाद नेक्स्ट है स्पिनच यानी पालक। पालक बीजों से लगाई जाती है, वह काफ़ी आसानी से ग्रो हो जाती है। इसे आप सितंबर से लेकर October एवं November में कभी भी लगा सकते हैं। इसके बाद है मस्टर्ड यानी सरसों। अगर आपको सरसों का साग पसंद है वह इसे लगाना चाहते हैं तो October व November में लगा सकते हैं। नेक्स्ट है पार्सले। पार्सले को की भी लीव्स ही यूज़ की जाती हैं, वह इसे भी सितंबर, October या November में कभी भी लगाया जा सकता है। इसके बाद बारी आती है रेडिश यानी मूली की। मूली को वैसे तो बारह महीनों में कभी भी लगा सकते हैं, यह ग्रो हो जाती है, पर October एवं November में इसे लगाने का बेस्ट टाइम है। इसके बाद है कैरेट यानी गाजर। गाजर सर्दियों की मुख्य सब्जियों में से एक है, इसे भी October व November में ही लगाया जाता है। नेक्स्ट है पोटैटो यानी आलू। आलू लगभग सबको पसंद होता है, तो अगर आप आलू लगाना चाहते हैं तो अभी October या फिर November में लगा सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है टर्निप यानी सलगम। सलगम भी काफ़ी आसानी से ग्रो हो जाता है, इसे भी आप अभी October या फिर November में लगा सकते हैं। यह आजकल काफ़ी रंगों में आने लगा है। इसके बाद है बीटरूट यानी चुकंदर। यह आयरन से भरपूर सब्जी है, इसे भी October व November में कभी भी ग्रो किया जा सकता है। इसके बाद है हमारा गार्लिक यानी लहसुन। लहसुन के बिना कोई इंडियन डिश कंप्लीट नहीं होती। लहसुन ग्रो करने का October व November सबसे बेस्ट टाइम है और इसे स्टोर करना भी काफ़ी आसान होता है। नेक्स्ट वेजिटेबल है पीस यानी मटर। मटर भी काफ़ी आसानी से ग्रो हो जाती हैं, आप इसे भी अभी October या फिर November में कभी भी लगा सकते हैं। मटर के बाद बीन्स यानी सेम या फलियाँ। आजकल इसका प्रयोग भी काफ़ी बढ़ गया है, काफ़ी पौष्टिक भी होती है। बीन्स को भी October या November में लगाया जा सकता है। इसके बाद नेक्स्ट है ब्रोकली। ये फूल गोभी की ही एक वेरीगेटेड वेराइटी है। आजकल इसका प्रचलन भी काफ़ी बढ़ गया है। इसकी पहले नर्सरी यानी पौध तैयार की जाती है, इसे भी October व November में लगाया जाता है। इसके बाद है कॉलीफ्लावर यानी फूल गोभी। ये भी आजकल काफ़ी रंगों में आती है, आप जैसी लगाना चाहे लगा सकते हैं। October व November तक आप इसे कभी भी लगा सकते हैं। फूल गोभी के बाद है कैबेज यानी बंद गोभी। यह भी कई रंगों में आती है, वह इसे भी अभी October या फिर November में लगा सकते हैं। नेक्स्ट है हमारी चिल्ली यानी मिर्ची। मिर्ची को भी आप October November में कभी भी लगा सकते हैं। वैसे आप मिर्ची बारह महीने में कभी भी लगा सकते हैं, पर यह इसका बेस्ट टाइम है। इसके बाद बारी आती है कैप्सिकम यानी शिमला मिर्च। यह भी काफ़ी रंगों में आती है, जिस कलर की आप लगाना चाहें लगा सकते हैं। यह इसका बेस्ट टाइम है। और कैप्सिकम के बाद आता है ब्रिंजल यानी बैंगन। वैसे बैंगन कम लोग पसंद करते हैं, पर मुझे बैंगन काफ़ी पसंद है। बैंगन भी अभी October या November में लगा सकते हैं। बैंगन का पौधा एक बार लगाने के बाद दो तीन साल तक फल देता है। नेक्स्ट है बोटल गार्ड यानी लौकी। लौकी का बीज गर्मी का अलग, रेनी सीजन का अलग व सर्दियों का अलग आता है, तो सर्दियों वाली लौकी आप अभी लगा सकते हैं। उसके बाद आता है करेला। करेला भी अगर आप लगाना चाहें तो अभी लगा सकते हैं, क्योंकि इसका भी सर्दी व गर्मी का अलग अलग बीज आता है। इसके बाद नेक्स्ट है टोमेटो यानी टमाटर। टमाटर भी काफ़ी रंगों में आता है, वैसे भी October व November में कभी भी लगा सकते हैं।
इसके बाद है खीरा और मेथी। इन दोनों सब्जियों को लगाने का भी October व नवंबर बेस्ट टाइम है, आप चाहे तो लगा सकते हैं। ये थी सर्दियों की 25 सब्जियां जो हमने आपको बताई हैं। उनमें से कुछ सब्जियों की नर्सरी तैयार की जाती है, यानी पहले पौध लगाई जाती है, जैसे ब्रोकली, फूल गोभी, बंद गोभी, मिर्ची, शिमला मिर्च व टमाटर। October और November में इनकी पौध तैयार की जा सकती है, पर इसके बाद लगा रहे हैं यानी दिसंबर में, तो आप नर्सरी से इनके तैयार पौधे लाकर ही लगाएं। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी छोटी सी जानकारी सब्जियों को लेकर। आपको हमारी जानकारी पसंद आई हो तो लाइक our video. आपको हमारी वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके भी बता सकते हैं। Thanks and bye bye.